नमस्कार, Daily PCS GK में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमारा प्रश्न था, काफियो राष्ट्रीय उद्यान किस देश से संबंधित है? आपके विकल्प थे A Angola, B Botswana, C Zambia या फिर डी दक्षिण अफ्रीका। इसका सही उत्तर है विकल्प सी जाम्बिया। हालिया रिपोर्ट के अनुसार जाम्बिया का काफियो नेशनल पार्क में शेर और तेंदुओं की आबादी में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। रिपोर्ट से पता चलता है कि दक्षिणी के एनपी में तेंदुओं की संख्या तीन गुना बढ़ गई है। 2019 में प्रति 100 वर्ग किलोमीटर में लगभग एक दशमलव पाँच तेंदुए थे और 2022 तक यह संख्या प्रति 100 वर्ग किलोमीटर में लगभग चार दशमलव चार तेंदुओं तक पहुंच गई है। यह महत्वपूर्ण वृद्धि संरक्षण उपायों के सकारात्मक प्रभाव को इंगित करता है। काफियो राष्ट्रीय उद्यान के बारे में, यह जाम्बिया का सबसे बड़ा और सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। यह 22,400 किलोमीटर के क्षेत्र में फैला है। 1950 के दशक में पार्क ने राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा प्राप्त किया। यह राष्ट्रीय उद्यान स्तनधारियों की 55 से अधिक विभिन्न प्रजातियों का घर भी है। आपको बता दें कि उद्यान का नाम काफियो नदी के नाम पर रखा गया है। चलिए बात के सेशन की शुरुआत करते हैं और पहला प्रश्न है, फुकोट करनाली जल विद्युत परियोजना भारत और किस देश की संयुक्त परियोजना है? A Sri Lanka, B Indonesia, C Nepal या फिर डी भूटान। इसका सही उत्तर है विकल्प सी नेपाल। हाल ही में भारत की एनएचपीसी लिमिटेड और नेपाल की विद्युत उत्पादन कंपनी लिमिटेड ने दिल्ली में फुकोट करनाली जल विद्युत परियोजना के विकास के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। फुकोट करनाली जल विद्युत परियोजना के बारे में जानते हैं। नेपाल की यह परियोजना 480 मेगावाट की है। यह परियोजना बिजली उत्पादन करने के लिए कर्णाली नदी की धारा का इस्तेमाल करेगी और पैदा की गई बिजली नेपाल की एकीकृत बिजली प्रणाली में भेजी जाएगी। लगभग 2448 गीगावाट के औसत वार्षिक उत्पादन के साथ परियोजना की स्थापित क्षमता करीब 480 मेगावाट होगी। इस परियोजना की कल्पना पीकिंग रन ऑफ रिवर की तरह की योजना के रूप में की गई है, यानी यह नदी का प्रवाह कम होने पर भी बेहतर तरीके से काम करेगी। इसका पूरा नाम national hydro electronic power corporation limited है। यह भारत का सबसे बड़ा जल विद्युत विकास संगठन है। मिनी रत्न दर्जा प्राप्त यह भारत सरकार का अनुसूचीय उद्यम है। अगला प्रश्न।
शिमशा, भवानी, अमरावती और हरंगी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदियां हैं? गोदावरी, नर्मदा, कावेरी या फिर कृष्णा। इसका सही उत्तर है विकल्प सी कावेरी। शिमशा, भवानी, अमरावती और हरंगी कावेरी नदी की सहायक नदियां हैं। कावेरी नदी, इसे तमिल में पोन्नी के नाम से जाना जाता है। यह दक्षिण भारत की चौथी सबसे बड़ी नदी है। इसे एक पवित्र नदी माना जाता है। इसका उद्गम दक्षिण पश्चिम कर्नाटक राज्य के पश्चिमी घाट में स्थित ब्रह्मागिरी पहाड़ी से होता है। यह कर्नाटक एवं तमिलनाडु राज्यों से होती हुई दक्षिण पूर्व दिशा में बहती है। यह एक श्रृंखला बनाती हुई पूर्वी घाटों में उतरती है। इसके बाद पांडिचेरी से होती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। बाएं किनारे की सहायक नदियां अर्कवती, हेमवती, शिमशा और हरंगी है। दाहिने किनारे की सहायक नदियां लक्ष्मण तीर्थ, सुवर्णवती, नोइल, भवानी, काबिनी और अमरावती हैं। अगला प्रश्न, क्षुद्र ग्रह पट्टी किन दो ग्रहों के बीच है? ए पृथ्वी और मंगल, बी मंगल और बृहस्पति, सी बृहस्पति और शनि या फिर डी शनि और यम। इसका सही उत्तर है विकल्प बी मंगल और बृहस्पति। क्षुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने वाले छोटे चट्टानी पदार्थ होते हैं। क्षुद्र ग्रह द्वारा सूर्य की परिक्रमा ग्रहों के समान ही की जाती है, लेकिन इनका आकार ग्रहों की तुलना में बहुत छोटा होता है। हमारे सौर मंडल में बहुत सारे क्षुद्र ग्रह हैं और उनमें से ज्यादातर क्षुद्र ग्रह मुख्य क्षुद्र ग्रह बेल्ट से पाए जाते हैं। यह मुख्य क्षुद्र ग्रह बेल्ट मंगल और बृहस्पति ग्रहों की कक्षाओं के बीच के क्षेत्र में स्थित है। कुछ क्षुद्र ग्रह ग्रहों के कक्षीय पथ में पाए जाते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि क्षुद्र ग्रह ग्रह की कक्षा में प्रवेश कर खतरा उत्पन्न कर सकते हैं। क्षुद्र ग्रहों का वर्गीकरण इस प्रकार है। मुख्य क्षुद्र ग्रह पेटी, ये अधिकांश मंगल और बृहस्पति के बीच स्थित क्षुद्र ग्रह पेटी में पाए जाते हैं। ट्रोजन्स, ये एक बड़े ग्रह के साथ कक्षा साझा करते हैं, लेकिन इसके साथ टकराते नहीं हैं, क्योंकि वे कक्षा में लगभग दो विशेष स्थानों के आसपास एकत्रित होते हैं। अगला प्रश्न, Israel-1 क्या है? उपग्रह, रक्षा प्रणाली, एक ड्रोन या फिर डी सुपर कंप्यूटर। इसका सही उत्तर है विकल्प डी सुपर कंप्यूटर। एनवीडिया का Israel-1 वैश्विक स्तर पर सबसे शक्तिशाली एआई सुपर कंप्यूटर बनने की ओर अग्रसर है। यह अत्याधुनिक मशीन एनवीडिया के स्पेक्ट्रम एक्स नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म का लाभ उठाएगी। यह विशेष रूप से जनरेटिव एआई वर्कलोड के लिए तैयार किए गए एक उद्देश्य निर्मित उच्च प्रदर्शन ईथरनेट आर्किटेक्चर है। आपको बता दें कि Israel-1 की तैनाती आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में एक प्रमुख उपलब्धि का प्रतिनिधित्व करती है। इसका प्राथमिक उद्देश्य एआई और त्वरित कंप्यूटिंग में सुचारू परिवर्तन की सुविधा प्रदान करना है। गौरतलब है कि यह सुपर कंप्यूटर आठ एक्स फ्लॉप की तीव्रता हासिल कर सकता है और यह प्रति सेकंड एक क्विंटिलियन गणनाओं को अंजाम देने में सक्षम है। यह आधुनिक यह अत्याधुनिक डेटा प्रोसेसिंग इकाइयों से लैस होगा, जिसे ब्लूफील्ड तीन के रूप में जाना जाता है, जिसे इजराइल में विकसित किया गया है। अगला प्रश्न, gallery test संबंधित है कोरोना से, माइग्रेन से, कैंसर से या निमोनिया से? इसका सही उत्तर है विकल्प सी, कैंसर से। हाल ही में एक परीक्षण किया गया जिसमें केवल एक रक्त परीक्षण ने 50 से अधिक प्रकार के कैंसर का पता लगाने की उल्लेखनीय क्षमता दिखाई है। इस परीक्षण को गैलेरी परीक्षण के रूप में जाना जाता है। इस परीक्षण ने सकारात्मक मामलों में उच्च सटीकता दर और कैंसर की मूल साइट की पहचान करने की क्षमता का प्रदर्शन किया है। गैलेरी परीक्षण का उद्देश्य प्रारंभिक अवस्था में उपचार योग्य कैंसर की पहचान करके कैंसर की पहचान में क्रांति लाना है। इस परीक्षण में इस रक्त परीक्षण के माध्यम से संदिग्ध लक्षणों वाले 5000 प्रतिभागियों में से दो तिहाई कैंसर की सटीक पहचान की गई है, यानी छाछठ दशमलव छह प्रतिशत। उल्लेखनीय रूप से इनमें से पचासी प्रतिशत सकारात्मक मामलों में गैलेरी परीक्षण ने कैंसर के मूल स्थान को सफलतापूर्वक इंगित किया। अगला प्रश्न, अकबर द्वारा आगरा किले का निर्माण किस वर्ष कराया गया था? ए 1560, बी 1565, 1567 या फिर 1570 ईस्वी। इसका सही उत्तर है विकल्प बी 1565। हाल ही में एक आरटीआई के जवाब में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने कहा है कि आगरा के किले का निर्माण किसने करवाया, इसकी जानकारी उनके कार्यालय में उपलब्ध नहीं है। आगरा किले के बारे में जानते हैं। इस किले का निर्माण अकबर ने 1565 ईस्वी में करवाया था। किले के भीतर बहुत सी सुंदर इमारतें हैं, जैसे मोती मस्जिद, दीवान आम, दीवान खास और मुसम्मन बुर्ज, जहां बादशाह अकबर की मृत्यु हुई थी। इनके अतिरिक्त जहांगीर पैलेस, खास महल और शीश महल जैसी अन्य खूबसूरत इमारतें यहाँ मौजूद हैं। उत्तर प्रदेश पर्यटन विभाग ने यहाँ नया साउंड एंड लाइट शो शुरू किया है। इसमें इतिहास की कहानियां दोहराई जाती हैं। आगरा किला को वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया। इतिहासकार अबुल फजल ने लिखा है कि यह एक ईंट का किला था जिसे बादलगढ़ कहा जाता था। अगला प्रश्न, न्यूटन का पहला गति नियम संकल्पना देता है।
ऊर्जा की, कार्य की, संवेग की या जड़त्व की? इसका सही उत्तर है विकल्प डी, जड़त्व की। सर आइजक न्यूटन ने सत्रहवीं शताब्दी में तीन नियम प्रकाशित किए। न्यूटन की गति का पहला नियम किसी वस्तु की गति और उस पर कार्य करने वाले बल का परिचय है। न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या है? न्यूटन का गति का पहला नियम कहता है कि एक पिंड तब तक एक सीधी रेखा में आराम या एक समान गति की स्थिति में रहता है जब तक कि कोई बाहरी बल उस पर कार्य नहीं करता। न्यूटन के गति के पहले नियम को सरल शब्दों में कहें तो कोई पिंड तब गति करना शुरू नहीं करेगा जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कार्य ना करे। एक बार जब यह गति में सेट हो जाता है तो वह तब तक नहीं रुकेगा या अपना वेग तब तक नहीं बदलेगा जब तक कि कोई बल एक बार फिर से उस पर कार्य नहीं करता। गति के प्रथम नियम को जड़त्व के नियम के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न, पृथ्वी की किस परत को सियाल भी कहा जाता है? A mantle, B core, C crust या फिर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प सी क्रस्ट। सियाल, सीमा और निफे पृथ्वी की परतें हैं। सियाल शब्द क्रस्ट की ऊपरी परत की संरचना को संदर्भित करता है, जिसका अर्थ एल्यूमिनियम सिलिकेट खनिजों से समृद्ध चट्टानें हैं। आमतौर पर जब सीमा सतह पर आती है तो वह बेसाल्ट होती है, इसलिए कभी-कभी इस परत को क्रस्ट की महासागर परत कहा जाता है। सीमा परत को बेसल क्रस्ट या बेसल लेयर भी कहा जाता है, क्योंकि यह क्रस्ट की सबसे निचली परत है। चूंकि समुद्र तल मुख्य रूप से सीमा है, इसलिए इसे कभी-कभी महासागरीय क्रस्ट भी कहा जाता है। धातु निकल और लोहे की उपस्थिति को दर्शाने के लिए निफे का संक्षिप्त रूप में प्रयोग किया जाता है। चलिए अब नोट कीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। हाल ही में भारत के राष्ट्रपति को किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है? A Brazil, B Australia, C Suriname या फिर डी मॉरिशस। इस प्रश्न का सही उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।